यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ और इस पूरी फैक्टरी में तकरीबन 20 लोग काम कर रहे थे दमकल की गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के बाद फिलहाला को काबू पा लिया है और शौर्ट सर्किर जो है मुख्य वज़ा बताई जा रही है और पूरे मामले की जाच में पुलिस जुट गई है तो बड़ी खबर आपको बता रहे है डेरबसी के बेडा गाओं की एगटना है जहाँ पर कैमिकल की फैक्टरी में आग लग गई है और यह आग इतनी भीशन थी कि देखते ही देखते इसने विक्राल रूपधारन कर लिया और पूरी फैक्टरी में तक्रीबन 20 से जादा लोग काम कर रहे थी और इस खबर पर जादा जो आनकारी के लिए शाशी अरोडा हमारी संबादाता हमारे साथ जुड़ गई है शाशी क्या है पूरी खबर? बिल्कुल किर्टी इस रीके से जो देर रात की देराबसी पंजाब की घटना है चामिकल की सैक्टरी थी बेड़ागाव में चामिकल सैक्टरी थी अचानक इसमें आग लग गई और शोर्ट सटकर्ट की जो वजा माना जा रहा है तक्रीबन 20-25 मजदूर जब आग लगी त अब तुरंट है फायर ब्रिगेड की आजा दर्जन से जादा गाडिया तीन चार एंबुले स्मोटे पर पहुंची पुलिस पहुंची और इसमें अभी तक जो सूचना मिली है एक जो है घंबीर हालत में 70 परदिशा जल गया जिसको बत्ती की हॉस्पिटल में राफर चल पूरी आग जर्नी में कितना नुकसान हुआ होगा है बिल्कु जिस तरी के से आपने रिखा आपने वीडियो इसमें लेखी की धूर दू करके जो फैक्षरी जल गया एक दम से आग जोर पकड़ गई और है त्राफी इसमें जो लाखो का जो है नुक्तान हुआ है जी बहुत बहुत शुक्रे अशाशी अरोडा बड़ी खबर आपको बता रहे है डेरबसी में कैमिकल फैक्टरी में आग लग गई है जिसमें एक व्यक्ती तकरीबन 70 प्रतीशत से जादा पूरी तरह से जुलस गया है जिसे अस्पताल में भरती करवाया गया है बाकी के ज चॉट सर्किट को मुखे वज़ा बताया जा रहा है और जिस तरह से तस्वीरे दिखाई जा रही है तो ऐसे लगता है कि काफी जादा नुकसार हो गया है जादा जादा रहा है